लंदन में 22 अक्टूबर को एक सिक्का नीलाम होने जा रहा है। तो ये जो सिक्का है इसका भारत से कनेक्शन है और ये लंदन में नीलाम हो रहा है। ये नीलामी जो है ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि दो लाख से लेकर तीन लाख पाउंड तक हो सकती है। अब अगर हम दो लाख पाउंड को रुपए में कन्वर्ट करें तो ये हो जाता है एक करोड़ नब्बे लाख से ज़्यादा।
जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का News Master यूट्यूब चैनल पर। देखिए, यदि आप पुराने नोट और सिक्के बेचना चाहते हैं तो आगे पाँच Exhibition लगने वाले हैं। कुछ तो यहाँ पर लग चुके हैं, उसके बारे में बताऊंगा कि ये Exhibition जैसे दिल्ली में, कोलकाता में, हैदराबाद में, अहमदाबाद और यहाँ पर लखनऊ, इन जगहों पर एक जो है Exhibition लग चुका है, तो उसके बारे में बताऊँगा। और Exhibition लगने वाले हैं जैसे कि मुंबई में हो गया, और भी अलग-अलग लोकेशन है जो मैं आपको आगे बता रहा हूँ जहाँ पर Exhibition लगने वाले हैं। जैसे कि मुंबई हो गया, उसके बाद चेन्नई हो गया, कोलकाता हो गया और असम के गुवाहाटी में Exhibition लगने वाले हैं। तो इन सभी जगहों पर पुराने नोट और सिक्कों की Exhibition लगने वाली है। तो अगर आप डायरेक्ट Exhibition में जाकर नोट और सिक्के बेचना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। नोट और सिक्के बहुत ज़्यादा कीमती होते हैं, ये तो आप सभी जान ही गए होंगे कि नोट और सिक्के कितना कीमती है आज के समय में। लेकिन सबसे बड़ी समस्या है लोगों के साथ कि वो नोट और सिक्के बेच नहीं पाते। इसका कारण है कि फेक वीडियो देखने की वजह से वो लोग नोट और सिक्के नहीं बेच पाते। वैसे तो किसी की बुराई नहीं करना चाहिए, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने सैकड़ों चैनल बना लिए हैं, अस्सी नब्बे चैनल खोल दिए हैं और सभी चैनल पर एक ही तरह की वीडियो है और उसमें बताए जाते हैं कि आपको पचास लाख रुपए मिलेंगे, स्कॉर्पियो मिलेगी। तो वो लोग जो है आपका समय बर्बाद करते हैं, इसी वजह से आपके नोट और सिक्के सेल नहीं होते। और कई बार बायर लोगों के साथ फ्रॉड कर लेता है। जी हाँ, जब आप बायर से कांटेक्ट करते हैं तो कुछ ऐसे फर्जी बायर होते हैं जो बोलते हैं आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा या जीएसटी फॉर्म भरना पड़ेगा, इस तरह की बातें करते हैं जिससे पैसा ले लेते हैं। तो आप लोगों को मैं चेतावनी देना चाहता हूं कि कभी भी नोट और सिक्के बिकवाने के लिए एक भी रुपया किसी को ना दे, ये बात ध्यान रखें ताकि आपके साथ कभी कोई फ्रॉड ना हो। देखिए, पुराने नोट और सिक्कों की जो Exhibition लगने वाली है अभी, जैसे कि दिल्ली में अभी Exhibition लग चुकी है जो एक अगस्त से चल रही है और पच्चीस अगस्त तक चलेगी। उसके बाद मुंबई में Exhibition लगने वाली है, अहमदाबाद में लग चुकी है, कोलकाता में लग चुकी है। तो इन सभी जगहों पर Exhibition ऑलरेडी लग चुके हैं। तो उन सब के बारे में आगे वीडियो में बताया जाएगा और नोट और सिक्कों के बारे में भी बताया जाएगा कि कौन-कौन से सिक्के और नोट है जिससे आपको बेचना है। इसके लिए कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म नहीं भरना पड़ता है, कोई भी पैसा नहीं लगता है, बिल्कुल फ्री निःशुल्क आप एंट्री ले सकते हैं किसी भी पुराने नोट और सिक्कों की Exhibition में। पुराने नोट और सिक्कों की जो Exhibition होती है, यहाँ पर भारत के बहुत बड़े-बड़े पुराने नोट और सिक्के को खरीदने वाले, बेचने वाले लोग आते हैं। तो अगर आपको अपने नोट और सिक्के बेचने हैं तो आपके नोट और सिक्के वहाँ पर ज़रूर बिकेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कुछ लोग ऐसे होंगे जो वहाँ पर नहीं जा सकते। तो अगर आप वहाँ नहीं जाना चाहते हैं तो आपके लिए भी यहाँ पर एक सॉल्यूशन है।
कि एक ऐसे बायर ने हमसे संपर्क किए हैं जिनको पुराने नोट और सिक्के चाहिए और वो आपके घर आकर नोट और सिक्के ले लेंगे। इसके लिए कोई रजिस्ट्रेशन शुल्क वगैरह नहीं लिया जाता है। इन्होंने पहले ही मैंने इनसे पूछा कि क्या आप रजिस्ट्रेशन चार्ज करते हैं, यानी कि पैसा मांगते हैं, क्योंकि पैसा मांगने वाले लोग फर्जी होते हैं। इसीलिए मैं देखना चाह रहा था कि ये व्यक्ति सही है या फर्जी है। तो मैंने उनसे बोला कि आप पैसा लेते हैं रजिस्ट्रेशन का, तो उन्होंने बोला कि हम पैसा नहीं लेते रजिस्ट्रेशन का। तब जाकर मैंने उनका जो है कांटेक्ट आपको देने वाला हूँ कि आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और कांटेक्ट करने के बाद भी अगर आपसे कभी भी पैसा मांगा जाता है किसी भी रूप में तो आप नहीं दीजिएगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखें, वैसे नहीं मांगा जाएगा। मैंने उनसे संपर्क किया है और उनसे पहले ही इस बात की क्लियर करवा लिया है कि आप रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं लेंगे। तब उन्होंने बोला है कि हाँ, हम रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं लेते। तब जाकर मैं आप लोगों के साथ उनका नंबर साझा करने वाला हूँ। तो वीडियो में आगे बने रहिए, लेकिन उससे पहले आप लोगों से छोटा सा निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जो घंटी का निशान है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट में बताइए कि हमारे पास पुराने नोट और सिक्के हम बेचना चाहते हैं, लेकिन इतने दिनों से मेरा नोट और सिक्का नहीं बिक पाया है, तो ज़रूर कमेंट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आप लोग को एक एक करके नोट और सिक्के बताने वाला हूँ। जैसा कि आप इस वीडियो में भी देख पा रहे होंगे कि अभी जो नया सौ रुपये के नोट चल रहे हैं उसमें भी बहुत ऐसे नोट है जो रेयर है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत पुराने नोट या सिक्के हमारे पास होंगे तो ही उस नोट और सिक्के के बदले हमें पैसे मिल सकते हैं। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि पचास सौ साल जो पुराने सिक्के होते हैं उसी के बदले पैसे मिलते हैं, तो ऐसा नहीं है। नोट और सिक्के कोई भी रेयर हो सकता है, जैसे किसी का सीरियल नंबर रेयर हो जाता है, किसी का गवर्नर रेयर हो जाता है या किसी पे प्रिंटिंग मिस्टेक हो जाती है। तो इस सब वजह से आज के जो नोट है वो भी रेयर है। वैसे तो आप यहाँ पर एक रुपये वाले नोट देख सकते हैं और यहाँ पर अंग्रेज़ ज़माने के भी दस रुपये वाले नोट है। तो अलग-अलग नोट यहाँ पर हमेशा से लोग बेचते आए हैं और लोगों के नोट और सिक्के बिकते भी आए हैं। तो अगर आपके पास कोई भी नोट या सिक्का है तो पहले आपको समझना पड़ेगा कि जो नोट या सिक्का आपके पास है वो वास्तव में ओरिजिनल है या नहीं है, यानी कि रेयर है या नहीं है। तो इसके लिए आप संपर्क जब करते हैं तब आपको फ़ोटो भेजने के लिए बोला जाता है और उसके बाद आपको बता दिया जाता है कि नोट और सिक्कों की कीमत कितनी मिलेगी। अगर आप हाँ बोलते हैं तो ठीक है, अगर आप नहीं बोलते, देखिए मैं आप लोग को एक बात बताना चाहता हूँ कि जो सिक्का आपका जितना का होगा उतना ही पैसा मिलेगा। क्या होता है, फर्जी जो बायर होते हैं वो लोग किसी भी सिक्के की कीमत 25 लाख रुपए बोल देते हैं ताकि लोगों से पैसे ठगे जा सके, लोगों से रजिस्ट्रेशन के लिए पैसा लिया जा सके। लेकिन जो रियल बायर होता है, तो अगर आपके सिक्के की कीमत पंद्रह हज़ार रुपये है तो पंद्रह हज़ार बताएंगे, पचास हज़ार है तो पचास हज़ार बताएंगे। तो ये होती है रियल बायर की पहचान। तो देखिए यहाँ पर आपको जितने भी सिक्के मैंने दिखाए हैं, इसके अलावा मैं आपको कुछ नोट और सिक्के आगे दिखाने वाला हूँ और जो ये बायर है इनका contact number आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं ताकि आप लोग डायरेक्ट इनसे संपर्क कर सकें। और बहुत ही अच्छे बायर है, इनका Exhibition जो है वहां पर बहुत बड़ा दुकान रहता है। तो चलिए मैं आप लोग को इनका नंबर दे देता हूं और नोट और सिक्कों के बारे में भी बता देता हूं।
तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं सात सौ छियासी सीरियल नंबर वाले नोट के बारे में। ये देखिए सात सौ छियासी सीरियल नंबर है। अगर आपके पास सात सौ छियासी सीरियल नंबर का नोट है, चाहे वो दस रुपये के हो, सौ रुपये के हो, दो सौ रुपये के हो, तो ये नोट जो है फैंसी नंबर नोट होते हैं और इसकी मार्केट में कीमत लाखों रुपए है। तो अगर आपके पास सात सौ छियासी बर्थडे नंबर वाले नोट, एनिवर्सरी नोट या एक सौ आठ वाले करेंसी नोट है, तो ये सभी नोट जो है रेयर माने जाते हैं और इसके वजह से आपको अच्छी कीमत मिल सकती है एक नॉर्मल नोट के बदले भी, जो कि बहुत पुराना नहीं है, आज ही जारी हुआ है, उस नोट के बदले भी आपको एक अच्छी कीमत मिल सकती है। उसके बाद बात करें दूसरी नोट की, तो दूसरा है ये दस रुपये का ब्लैक एंड वाइट नोट। जी हाँ, इसको आप दस रुपये के नौ वाले नोट भी बोल सकते हैं। इस नोट के बैक साइड की फ़ोटो हम आपको नहीं दिखा पा रहे हैं, लेकिन मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि इस नोट के पीछे जो है एक नाव का चिन्ह बना हुआ है और ये दस रुपये के ब्लैक एंड वाइट नोट है। तो अगर आपके पास भी दस रुपये के ऐसे ब्लैक एंड वाइट नोट है तो इसकी भी कीमत आजकल आसमान छू रही है और आपको जो है बहुत अच्छी कीमत मिल जाएगी इस नोट के बदले भी। उसके बाद बात करते हैं यानी कि यहाँ पर मैं आपको अलग-अलग सिक्के और नोट जल्दी-जल्दी बता रहा हूँ ताकि आप लोग कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा नोट और सिक्के के बारे में जान सकें और अपने नोट और सिक्के बेच सकें, क्योंकि आप लोग बहुत दिनों से परेशान हो रहे होंगे और बहुत सारे ऐसे चैनल को आपने देखा होगा जहाँ पर आपको सही इन्फॉर्मेशन, सही नंबर नहीं दिए जाते, बस आपको वीडियो के शुरुआत में कुछ बताया जाता है, अंत में कुछ और बता दिया जाता है। तो इसीलिए आप लोगों से मैं ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ और इस वीडियो के मदद से मुझे लगता है, उम्मीद है कि कुछ लोगों का नोट और सिक्का तो यहाँ पर ज़रूर सेल हो जाएगा। ऐसा मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि दो लाख या पाँच लाख लोग देखेंगे तो पाँच लाख लोगों के नोट और सिक्के अभी के अभी सेल हो जाएंगे, क्योंकि उसके पीछे कई सारे कारण होते हैं जिनके नोट और सिक्के सेल नहीं होते। देखिए, सबसे पहला होता है कि नोट और सिक्के पे बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई थी, यानी कि यहाँ पर पेन से बहुत सारी चीज़ें लिखी है तो फिर वो सेल नहीं होगा। दूसरी बात है कि जो सिक्का होते हैं, कोई कोई क्या करते हैं, कोई जो सिक्का भेजते हैं तो उनको साफ़ नहीं करते। अगर आपका सिक्का काफ़ी गंदा दिख रहा है तो उसको सर्फ से या किसी ब्रश से साफ़ कर लीजिए, उसके बाद फ़ोटो भेजिए ताकि जो बायर है उसके ऊपर अच्छा इंप्रेशन पड़े और वो सिक्का आपका बिक जाए। कुछ लोग क्या करते हैं, साफ़ नहीं करते, ऐसे ही भेज देते हैं, तो फिर उनका सिक्का इस वजह से भी सेल नहीं होता। कुछ लोग सही से कांटेक्ट ही नहीं कर पाते क्योंकि उन्होंने वीडियो ही पूरा नहीं देखा होता है, तो इस वजह से भी सेल नहीं होता। लेकिन इसमें कुछ ना कुछ लोगों का ज़रूर सिक्का और सेल हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला नोट और सिक्कों के बारे में आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर अगला नोट है बीस रुपए के कोणार्क चक्र वाले नोट। जी हाँ, ये देखिए उड़ीसा के सूर्य मंदिर से लिया गया है कोणार्क चक्र। तो यदि आपके पास बीस रुपए के इस तरह का पुराना नोट है तो आप पचास हज़ार रुपये तक इस नोट के बदले प्राप्त कर सकते हैं बीस रुपए के कोणार्क चक्र वाले नोट के बदले। जी हाँ, बहुत ही अच्छी कीमत है और इस नोट को कलेक्ट करने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं, इस वजह से ये भी इस वजह से भी ये नोट जो है काफ़ी ज़्यादा कीमती होता है और लोगों से, लोगों को ये नोट खरीदने में काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी भी होती है। इसीलिए जो बड़े-बड़े बायर होते हैं, जो कलेक्टर होते हैं, जो सभी लोगों से नोट और सिक्के खरीदते हैं, क्योंकि आप लोगों को एक बात तो पता होगा कि जो लोग नोट और सिक्के खरीदते हैं वो फिर किसी न किसी को बेचेंगे तभी तो खरीदते हैं। हाँ, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने पर्सनल कलेक्शन के लिए खरीदते हैं तो वो लोग नहीं बेचते हैं, लेकिन जो बिजनेस करते हैं इसका वो लोग फिर से दूसरे लोगों को बेचते हैं। तो मार्केट में इसकी डिमांड रहती है, इसीलिए जो भी बायर होते हैं वो इसे बहुत जल्दी परचेस कर लेते हैं। उसके बाद आता है यहाँ पर पाँच रुपये का ट्रैक्टर वाला नोट। देखिए पाँच रुपये का जो ट्रैक्टर वाला नोट है वो दो अलग-अलग डिज़ाइन के हैं, ये आप सभी जानते ही होंगे। ये देखिए पाँच रुपये का ट्रैक्टर नोट अलग डिज़ाइन का है और दूसरा वाला पाँच रुपये का ट्रैक्टर नोट अलग डिज़ाइन का है। पहले जो पाँच रुपये के नोट है उसमें आपको रिजर्व बैंक का लोगो भी देखने को मिलेगा, जबकि दूसरे नोट पर ऐसा कुछ भी नहीं है। तो पहला वाला नोट अशोक चिन्ह वाला है, दूसरा पे गांधी जी की फ़ोटो है। तो अगर आपके पास इस तरह के नोट है जो कि पाँच रुपये वाले नोट है तो आप इसको भी बेच सकते हैं। ये पाँच रुपये के ट्रैक्टर नोट कहे जाते हैं। इस नोट की पिछला भाग अगर आप देखें तो यहाँ पर किसान ट्रैक्टर से हल चलाता हुआ दोनों ही नोट में आपको देखने को मिल जाएगा और उगता हुआ सूरज आपको दोनों नोट में देखने को मिल जाता है। बाकी चीज़ें कॉमन उतना नहीं है, लेकिन ये दोनों ही नोट में कॉमन है। इस नोट की कीमत की बात की जाए तो एक Exhibition में यह नोट जो है दो लाख पचास हज़ार रुपये में एक नोट सेल हुआ था, जो कि रेयर नोट था और उसका सीरियल नंबर भी फैंसी था। तो वो नोट जो है एक लाख पचास, दो लाख पचास हज़ार रुपये में सेल हुआ था। तो आपके पास जो नोट है वो कितना रेयर है ये तो आपको फ़ोटो भेजने के बाद पता चलेगा कि कितना रेयर नोट है। अब बात करते हैं कि बायर से संपर्क कैसे करें, बायर का नंबर क्या है। देखिए कुछ लोग क्या कहते हैं कि बायर का जो नंबर आप दे रहे हैं उस पर फ़ोन नहीं लग रहा है। तो क्या देखिए कई बार बहुत सारे लोग कॉल करने लगते हैं तो वो नंबर जो है ना वो उसका जो लाइन बिजी हो जाता है, इस वजह से कॉल नहीं लगता है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप शाम के समय यानी कि लगभग चार पाँच बजे के समय में कॉल करेंगे, उस टाइम बहुत कम लोग कॉल करते हैं तो आपका कॉल लग जाएगा, ठीक है। तो ये जो नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है इस पर संपर्क करना है। स्क्रीन पर जो अभी आपको नंबर दिखाया जा रहा है इस पर आपको संपर्क करना है। अगर संपर्क नहीं हो पाता है तो आगे छोटा सा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, उसको कंप्लीट कर लीजिए और इसी नंबर से आपको मैसेज आ जाएगा, ठीक है, फ़ोटो भेजने के लिए व्हाट्सएप पे। अगर कोई आदमी कभी भी पैसा मांगता है नोट और सिक्के बिकवाने के लिए, आधार कार्ड का ओटीपी, बैंक का ओटीपी या कोई लिंक भेजकर गूगल पे फ़ोन पे में पैसा रिसीव करने के लिए बोलता है, एडवांस वगैरह कुछ भी, तो गलती आपको नहीं करना है। ये जो बायर होते हैं ये आपको कैश दे देते हैं, आपके एड्रेस पर आकर पेमेंट कर देते हैं और आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं करवाना पड़ता है।
तो इसके लिए आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उस लिंक पर आप जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर डाउनलोड ऐप पे आपको क्लिक करनी है। उसके बाद इस तरह से आपको ओके कर देना है और ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। डाउनलोडिंग कंप्लीट होने के बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है और उसके बाद इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करके जब आप इसे ओपन करेंगे तो इस तरह से आपके सामने ओपन होगा। तो आपको भाषा सेलेक्ट करनी है, जो भी आप हिंदी इंग्लिश जो रखना चाहते हैं वो रख लीजिएगा और उसके बाद यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपके फ़ोन में जो भी नंबर रहेगा वो नंबर आपको शो हो जाएगी, जो नंबर आपके फ़ोन में यूज हुआ होगा। तो अगर इसी में से कोई मोबाइल नंबर है जिससे आप रजिस्टर करना चाहते हैं तो उस नंबर को सिलेक्ट करिए। अगर दूसरा मोबाइल नंबर है तो नॉन ऑफ the above पे आपको क्लिक करके वो नंबर डाल देनी है। तो मैं नॉन ऑफ the above पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डालता हूँ और उसके बाद सेंड कोड पे क्लिक करते हैं। जिसे सेंड कोड पे क्लिक करेंगे तो कुछ परमिशन मांगेगा जिसे आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपके जो है सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा नंबर। उसके बाद यहाँ पर आपको रेफरल कोड दिख रहा है, इस पर आपको कुछ नहीं करना है। इंटर योर नेम पे आपको क्लिक करना है। इंटर योर नेम पे या तो आप साइन इन विद फेसबुक दोनों में से किसी पर भी क्लिक कर सकते हैं। इंटर योर नेम पर आप जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको अपना नाम डालना है और इसमें से कोई भी एक फ़ोटो जो सेलेक्ट कर लीजिए और कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद अलाउ कर दीजिए और यहाँ पर जैसे आप अलाउ कर देंगे उसके बाद आपको जो लोकेशन है वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। इस तरह से जो भी आपका लोकेशन होगा वो शो हो जाएगा, मतलब स्टेट आपका। तो अगर आपका सेम स्टेट है तो आप सेव पर क्लिक करिए, अगर दूसरा है तो आप जो है इसको यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। तो जिसे आप सेव कर देंगे उसके बाद प्ले नाउ इस तरह से आ जाएगा, तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है।